Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। सो, जैसा कि स्टूडेंट्स हम लोग Target IAS 2021 के सेशन के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं Current affairs की, वो रहेंगे आपके March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs, यानी कि more than more than one years के Current affairs हम लोग Target IAS 2021 powered by the Abhimanyu कर रहे हैं। क्लियर है? और कवर अप भी करेंगे बहुत ही वेल डिटेल्ड मैनर में। और अगर मैं बात करूं, अभी तक हमने my dear students March, April, May, June, July, August, sorry September, October and November को कवर अप कर लिया है। आज हमारा फर्स्ट लेक्चर रहेगा दिसंबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे, यानी कि lecture number 46 based on December 2020 current affair. और मैं कुछ अनाउंसमेंट करना चाहूँगा वो नए लर्नर्स के लिए जो पहली बार मेरा सेशन देख रहे हैं कि ये सेशन की PDF आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए लिंक पे जाकर आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे। क्लियर है? और बस आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि हम लोग हर एक न्यूज़ को वेल डिटेल्ड प्रॉपरली मैनर से कर रहे हैं, जो आपका Prelims एंड Mains पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे। क्लियर? और अगर मैं अपने बारे में बात करूँ तो students, myself Kanam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए हम लोग आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। हमारी आज की सबसे पहली न्यूज़ रहती है माइक्रोवेव वेपन, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 के लिए। क्लियर? जनरल स्टडीज पेपर 3 के लिए सबसे पहली न्यूज़ इंपॉर्टेंट रहती है। देखते हैं कि भारत ने डिनाई किया, लिखा कि India has denied reports about the use of microwave weapon by Chinese forces. याद रखें, India has denied the report about the use of microwave weapons by the Chinese forces at the LAC against Indian troops in the eastern Ladakh. Correct? Bharat ने ये डिनाई किया रिपोर्ट को। अब क्या बोला कि अ ब्रिटिश डेली यानी कि द टाइम्स रिपोर्टेड दैट, तो जो ब्रिटिश डेली टाइम्स आता है उसके रिपोर्ट के आधार पे a Chinese professor had claimed that, तो चाइना के एक प्रोफेसर ने क्लेम किया, ये दावा किया है that China used microwave weapons at the two key hill tops at the border facing the Indian troops to retreat. Clear है? ये दावा किया गया बाय द चाइनीज प्रोफेसर। और ये रिपोर्ट कौन सी है? ये रिपोर्ट है अ ब्रिटिश डेली द टाइम्स में। क्लियर? चलें आगे। अब आगे देखिए क्या लिखा गया कि ये जो रिपोर्ट है कि द रिपोर्ट क्लेम्ड दैट, अब ये रिपोर्ट ने क्या क्लेम किया है, claimed that the weapon was used in August, यानी कि जो द टाइम्स में रिपोर्ट में मेंशन्ड है कि चाइना के ट्रूप्स ने माइक्रोवेव वेपन यूज किया अगस्त के अंदर when India captured dominating heights at the south bank of Pangong Tso lake. कौन सी लेक है? Pangong Tso lake at the Chushul subsector. Clear है? ये चीज आपके लिए प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है क्योंकि एरिया, मैं सिर्फ किसकी बात कर रहा हूं, एरिया की बात कर रहा हूं। लिखा गया है ना कि भारत ने कैप्चर कर लिया था एक डोमिनेटिंग हाइट्स को, कहां पे? At the south bank of Pangong Tso lake and the Chushul sectors में। करेक्ट है? कोई डाउट तो नहीं है आपको? ओके, आगे फर्दर चलते हैं। क्या बोला गया कि भारत और चाइना की India and China have been in a tense stand off for the past six months at the line of actual control in the Ladakh. अरे गलवान वैली को लेकर जो प्रॉब्लम्स आई थी ना, गलवान वैली में क्या है, जो पैंगोंग सो लेकर जो फिंगर एट्स में प्रॉब्लम आई थी, तो वो चीज़ यहाँ पे फिर से दोहराई गई है कि उस टाइम पे जो क्लैश हुआ था माइक्रोवेव वेपन यूज़ किया गया था बाय द चाइना, ऐसा दावा किया गया एक रिपोर्ट में, और वो रिपोर्ट था the British daily the Times में। क्लियर है ना? चलें आगे, <clears throat> शैल वी मूव फर्दर। अब क्या लिखा गया कि the same report also appeared in the Australian daily, यानी कि इसी तरी इसी तरह की रिपोर्ट को ऑस्ट्रेलिया डेली के अंदर भी दिखाया गया। क्लियर? अब देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे कि they are a part of a group of the weapons, यानी कि जो माइक्रोवेव वेपन है वो एक हथियारों का पार्ट रहता है, नोन एज, उसको क्या बोला गया, डायरेक्टेड एनर्जी वेपन। क्या है ये चीज़ फिर से प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगी, याद रखें स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए हाईलाइट करता रहता हूं जो भी प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहता है हमारे लिए। क्लियर है ना? क्या बोलते हैं उसको, known as directed energy weapon, DEW के तहत। और क्या बोला गया, which were first developed by the US and the erstwhile Soviet Union during the Cold War. Important है, करेक्ट।
आगे बढ़ते हैं, क्या बोला कि they aim highly focused energies. अरे एक तो हाईली फोकस्ड एनर्जी है किस फॉर्म में, अरे देखो कोई तो कोई फॉर्म होता है ना, वो रहेगा या तो सोनिक, लेजर या फिर माइक्रोवेव्स एट अ टारगेट। या तो सोनिक हो सकता है, या तो लेजर हो सकता है, या फिर माइक्रोवेव्स हो सकते हैं टारगेट के तरफ। क्लियर? अब क्या बोला गया कि they are based on the, अब ये जो बेस है इंपॉर्टेंट रहेगा फिर से हमारे साइंस एंड टेक के लिए ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जो माइक्रोवेव वेपन है उसका बेस क्या है, उसका आधार क्या है। वो बेस रहता है on the principle that microwave radiations, जो माइक्रोवेव रेडिएशंस हैं of a certain kind can cause buzzing sensations in the head, बिल्कुल है ना, due to the phenomenon known as the thermoelastic effect. Important रहेगा ये चीज, इंपॉर्टेंट रहेगी कि कौन सा इफेक्ट है, वो है थर्मोइलास्टिक इफेक्ट। मैं यहाँ पे प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट रख रहा हूँ, करेक्ट है। याद रखें एक बुजिंग सेंसेशन से प्रोड्यूस कर देता है दिमाग के अंदर, और ये एक फिनोमिना रहता है जिस वो फिनोमिना को हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मोइलास्टिक इफेक्ट बोला जाता है। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ पे? शैल वी प्रोसीड फर्दर? अब आगे देखिए, इसी तरीके के जो माइक्रो वेपन्स हैं अक्रॉस द ग्लोब के अंतर्गत की a number of countries are believed that to have developed these weapons to target both humans and the electronic systems, correct? अब क्या बोला गया चाइना की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कि according to the report China had first put on display, China ने सबसे पहले डिस्प्ले किया किसका, इट्स माइक्रोवेव वेपन का, जिसको बोला गया था called poly W B one in the 2014। Again important है, चाइना ने इवन इसको डिस्प्ले भी किया था माइक्रोवेव वेपन को, जो चाइना की तरफ से क्या बोला गया उस वेपन का क्या नाम है, that is a poly W B one in the 2014 में इसको डिस्प्ले किया गया था बाय द चाइना, करेक्ट। चलते हैं आगे। अब देखिए the United States has also developed a prototype microwave style weapon. तो उन्होंने भी एक प्रोटोटाइप माइक्रोवेव वेपन बनाया है यूएस ने, और उन्होंने क्या बोल दिया, एक्टिव डिनाइल सिस्टम। क्या बोला गया, एक्टिव डिनाइल सिस्टम। अरे ये चीज़ों को आप लोग नोट डाउन करके रखिए स्टूडेंट्स। चाइना के माइक्रोवेव वेपन का क्या नाम रहेगा, that is the poly W B one in, ठीक है ना। और अगर यही यूएसए की बात की जाए, जो यूएसए ने प्रोटोटाइप बनाया, that is the active denial system. I hope यहाँ पे आपको डाउट नहीं होगा। बट स्टूडेंट्स अगर आपको डाउट रहता है ना कोई भी न्यूज़ को लेकर, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे ना जो आपके कमेंट्स हैं उसको देखता रहता हूँ, और किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट रहता है तो नेक्स्ट सेशन के अंदर मैं उसके डाउट्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। क्लियर? चलते हैं आगे।
अब देखिए यहाँ पे हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज़ रहती है, एक आइसबर्ग है, वो कौन है, ए सिक्सटी एट ए, जो आपके जो आपके सामने है यहाँ पे ए सिक्सटी एट ए एक आइसबर्ग है, इसके ऊपर एक न्यूज़ आई है and this is important for your GS paper one and GS paper three. Clear है? शुरू कर सकता हूं मैं यहाँ पे, तो ठीक है मैं शुरू करता हूं। तो सुनिए ध्यान से, क्या बोला कि जो आइसबर्ग है जिसका नाम क्या है A sixty eight A, which calved from the Antarctica, अलग हो गया एंटार्क्टिका से अलग हो गया in the 2017 has been floating off the coast of South Georgia Island, यानी कि फ्लोट करते करते वो कहां तक आ रहा है, off the coast of South Georgia Island तक आ गया है। क्लियर है? और क्या बोला, ये एक ऐसा आइसबर्ग है, an iceberg is the ice that broke off from the glaciers और shelf ice and is floating in the open water. अरे ये इंपॉर्टेंट रहेगा, नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ आप लोग थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मार्क करके रखें। क्लियर है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ता हूँ। क्या लिखा कि जो आइसबर्ग है वो ट्रेवल करता है समुंदर के पानी के साथ, ओशन वाटर के साथ, and either gets caught up in the shallow waters on the ground themselves. Ji then after क्या बोला गया है, the US National Ice Center यानी कि USNIC, United States National Ice Center is the only organisation, ये एक, एक ऐसी इकलौती ऑर्गेनाइजेशन है जो that names and track the Antarctic iceberg. जो इंपॉर्टेंट रहेगा ये चीज़ आपके लिए प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो आइसबर्ग ए सिक्सटी एट ए है इसका नाम जो ए सिक्सटी एट ए रखा गया वो किसके द्वारा रखा गया, वो है United States National Ice Centre के द्वारा। और इसको अब हम लोग पढ़ रहे हैं कि ये ऑफ कोस्ट यानी कि south of the Georgia island के पास पहुंच गया। अरे इसको ट्रैक किसने किया? Again United States National Ice Centre, ये एक इकलौता ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इसी आइसबर्ग को ट्रैक भी किया और इसका नाम भी रखा है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। देखिए कि जो आइसबर्ग है are named according to the Antarctic quadrant in which they are spotted. Correct? Sorry, okay, आगे चलते हैं। अब आगे देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे ए सिक्सटी एट के लिए ही काफ़ी डिटेल्स में मेंशन किया गया है और हम लोग इसको आराम से पढ़ते हैं।
अब देखिए, एक तो इसके शेप के ऊपर बात की गई है, लिखा कि shape like a closed hand, यानी कि बंद मुट्ठी की तरह है, विद पॉइंटिंग फिगर्स, और कुछ ऐसा लग रहा है कि एक फिगर को पॉइंट कर रहा है, pointing finger. The iceberg known as A sixty eight A, जो स्प्लिट हो गया 2017 में, 2017 में अलग हो गया, कहां से? From Larsen ice shelf on the West Antarctic Peninsula. Most important है जी ये चीज आपके लिए। अरे प्रीलिम पर्सपेक्टिव में ये चीज पूछ सकते हैं, याद रखिएगा my dear students. हमने ये पढ़ा कि आइसबर्ग है वो अलग हो गया एंटार्क्टिका से, अरे कहां से? अरे वो हो गया लार्सन आइस शेल्फ से, यानी कि एक शेल्फ बना हुआ था एंटार्क्टिका के वेस्ट एंटार्क्टिका पेनिनसुला में, यानी कि which has warmed faster than any other parts of the earth's southernmost continent, और बहुत जल्दी ये गर्म भी हो रहा है ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग। बिल्कुल। अब देखिए क्या बोला गया कि on its journey smaller icebergs have carved from the icebergs and the biggest section of the iceberg is called A sixty eight A, यानी कि जो सबसे बड़ा है उसका नाम रखा गया A sixty eight A, और उसका एक रफली एरिया कितना रहेगा 26,000 स्क्वायर किलोमीटर्स का। Again prelim point of view से पहले दो पॉइंट्स आप लोगों के लिए ना ये स्लाइड के इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, याद रखिएगा my dear students, पहले दो पॉइंट्स आपके प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा गया है कि recently the two icebergs that carved from the A sixty eight A have been named by the United States National Centers में, बिल्कुल है ना, नेशनल आइस सेंटर्स में, कि they are called A sixty eight E and A sixty eight F, यानी कि all the berg fragmentation, sorry fragments are entrained in the fast moving stream of the water known as the Southern Antarctic Circumpolar Current Fronts. Again important है ये चीज, क्लियर है? चलें आगे। Then next में क्या लिखा, it has been drifting toward the remote island of the South Georgia. अरे ये किसकी तरफ ड्रिफ्ट कर रहा है, किसकी तरफ मूवमेंट है, किसकी तरफ बहकर आ रहा है, किसकी तरफ फ्लोट करके आ रहा है, वो है आपका साउथ जॉर्जिया की तरफ। एक आइलैंड रहता है which is a Britain overseas territory boat, और किसका टेरिटरी है, South Georgia, Britain overseas territory है, करेक्ट है।
Students shall we move further, हम लोग आगे चलें। अब इसी के ऊपर आधारित है, देखिएगा ध्यान से कि ये एक फेयर है कि द फेयर इज दैट, एक डर है कि that if the iceberg ground itself near the island, अगर ये आइसबर्ग ने अपने आप को साउथ जॉर्जिया आइलैंड के पास ग्राउंड कर लिया, it could cause disruption to the local wildlife, बिल्कुल है, that forages in the oceans, penguins and seals which have to travel further in the search of the food, यानी कि पेंगुइन्स को बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी, सील्स को बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि यही पेंगुइन्स और सील्स काफ़ी लंबी दूरी तक तय करते हैं for the search of the food in the oceans. Clear? आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा और दूसरी तरफ कि on the other hand there are some positives of the icebergs. अरे कुछ ऐसे पॉजिटिव्स भी हैं इसी आइसबर्ग को लेकर, यही आइसबर्ग को लेकर कुछ पॉजिटिव भी हैं, यानी कि being stuck in the open oceans since icebergs carry dust which fertilizes ocean planktons, यानी कि जो आइसबर्ग क्या कैरी करता है अपने साथ डस्ट भी कैरी करता है, अगर ये बीच में रुक गया, ग्राउंड कर लिया इसने अपने आप को, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रोल प्ले करेगा किसके लिए, प्लैंक्टन्स के लिए, ठीक है ना, क्योंकि ये मिट्टी को वहीं पे डिपॉजिट कर देगा which draw up the carbon dioxide from the atmosphere. Correct है। आगे देखिए क्या लिखा गया है कि the British Antarctic survey which sorry the British Antarctic survey है जिन्होंने लॉन्च किया अ रिसर्च मिशन। याद रखें ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए। <clears throat> एक ब्रिटिश एंटार्क्टिक सर्वे है जिसने लॉन्च किया रिसर्च मिशन जो ए सिक्सटी एट को स्टडी कर रहा है इम्पैक्ट ऑन द इकोसिस्टम की इसके क्या प्रभाव पड़ेंगे इकोसिस्टम के ऊपर, क्या इम्पैक्ट्स पड़ेंगे इसके इकोसिस्टम के ऊपर, कि जो ब्रिटिश एंटार्क्टिक सर्वे है is a component of the natural environment research council, NERC का ये यानी कि नेशनल एनवायरनमेंट रिसर्च काउंसिल का एक छोटा सा कंपोनेंट रहता है, और NERC is a part of the UK research and the innovations के लिए। क्लियर, ये एक पार्ट है। देन आफ्टर क्या बोला, किसका पार्ट है, अरे यूके रिसर्च एंड इनोवेशंस का, कौन, नेशनल एनवायरनमेंट रिसर्च काउंसिल यानी कि एनईआरसी। और फर्दर हम लोग किसकी बात कर रहे थे, ब्रिटिश एंटार्क्टिक सर्वे की। क्लियर। अब देखिए कि it delivers and enables world leading interdisciplinary research in the polar regions. Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? Shall we move further?
अब देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा गया कि calving is the glaciological terms for the mechanical loss. Clear है ना? काल्विंग क्या चीज रहती है? ये एक ग्लेशियोलॉजिकल टर्म है जिसका मतलब क्या है? फॉर द मैकेनिकल लॉस, यानी कि और सिंपली ब्रेक टूटना ऑफ किसका? आइस का। कहां से सर? ग्लेशियर मार्जिन से। कहां से स्टूडेंट्स? ग्लेशियर मार्जिन से। करेक्ट है। चलें आगे, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे आप लोग क्या लिखा गया कि जो काल्विंग की बात की गई है, जो जियोलॉजिकल टर्म है, is the most common when a glacier flows into water, यानी कि बहुत कॉमन है जब एक ग्लेशियर पानी के ऊपर तैर रहा होता है after the breaking off, that is the lakes और the oceans, but can also occur on the dry land, यानी कि ड्राई लैंड्स पे भी पॉसिबल है। और वहां पे क्या बोल दिया जाता है? ड्राई कैल्विंग। ये इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए। एक minute, prelim point of view से ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी, डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है कि what do you mean by calving और ड्राई कैल्विंग में अगर मैच द कॉलम्स में क्वेश्चन पूछा जाए। क्लियर है? अब देखिए बिफोर कैल्विंग अगर, यानी कि कैल्विंग होने से पहले कुछ कुछ क्रैक्स पड़ेंगे। ऑब्वियस है अगर क्रैक छोटे से बड़ा होगा तभी तो ब्रेक ऑफ होगा ना, कि before calving occur smaller cracks, fractures या फॉल्ट भी बोल सकते हो in the glacier ice grows बढ़ेंगे इनटू द लार्जर क्रीवासेस, किसमें? इनटू द लार्जर क्रीवासेस के अंतर्गत। क्लियर है स्टूडेंट्स? यहाँ पे आगे चल सकता हूं मैं, कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? ओके, अब आगे देखिए कि the growth of the crevasses, जो इसका ग्रोथ है किसका? क्रिवासेस का, वो इफेक्टिवली डिवाइड करता है ice into the blocks, ice को ब्लॉक्स के अंतर्गत। Okay, that subsequently fall from the snout into an adjacent lakes. ये एक बेसिक टर्म्स हैं ज्योग्राफी के अंदर जो हम लोग यूज करते हैं for the detailed study of the glaciers, icebergs. Correct है? आगे चलें, अब कंसेप्ट पे फोकस कीजिएगा जो हम लोग देख रहे हैं कि इन द लेक टर्मिनेटिंग, अरे अगर एक लेक टर्मिनेटिंग की अगर मैं बात कर लूं या फिर आप लोग फ्रेश वाटर की जहां पे बात कर रहे हैं, किसकी? लेक टर्मिनेटिंग या फ्रेश वाटर की बात कर रहे हैं ग्लेशियर्स के अंदर, तो calving is often a very efficient process of the ablations and is therefore an important control on the glacier mass balance. अरे ये मास बैलेंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, यहां तक चलें आगे।
अब देखिए कि इट एम्प्लाइज कंबाइंड प्रोसेस। अब ये एक कंबाइंड प्रोसेस है, कौन कौन सा? एक तो सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्या हो गया? सॉलिड से लिक्विड जाना, लिक्विड से गैसेस जाना, ये तो प्रोसेस होता है। अगर हम लोग सॉलिड से डायरेक्टली गैसेस फॉर्म में आ गए, that is called the sublimation ना। Then after fusion और the melting and the evaporation which remove snow और ice from the surface of the glaciers और फ्रॉम अ स्नो फील्ड। करेक्ट है स्टूडेंट्स, यहां तक आगे बढ़े। अब देखिए क्या बोला गया है कि up to the end of twentieth century, sorry, the Larsen ice shelf had been stable for more than 10,000 years. Correct. अब ये बैकग्राउंड, इसका हिस्ट्री बता रहे हैं कि 1995 में हाउएवर अ ह्यूज चंक, बहुत बड़ा हिस्सा broke off followed by the another in the 2002, यानी कि 1995 में सबसे पहले ब्रेक हुआ ह्यूज चंक, फिर हुआ 2002 में, यानी कि after 7 years this was followed by the break off of nearby Wilkins ice shelf in the 2008, again 6 years के बाद फिर से 2008 एंड 9 में हो गया, and A68A in the 2017। याद रखेगा, यानी कि 6 टू 8 इयर्स के इन बिटवीन हमेशा हम लोग क्या देख रहे हैं, अरे एक बहुत बड़ा क्रैक देख लेते हैं कहाँ पे, आइसबर्ग्स में। क्लियर है? अरे क्यों ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। क्लियर, चलते हैं आगे। अब क्या लिखा गया है कि हाइड्रोफ्रैक्चरिंग, जब water, when water seeps into the cracks at the surface, जब पानी क्रैक के जरिए अंदर चला जाएगा, ठंड होगी, वो पानी फिर से क्या हो जाता है, सॉलिडिफाइड हो जाता है, बर्फ बन जाएगा, वो क्या हो जाएगा, उसका कंप्रेस हो जाएगा, जो जब फिर से पानी ठंडा होगा, वो सॉरी फिर से वो लिक्विड फॉर्म में आएगा तो पानी फिर से एक्सपैंड कर जाएगा, वो क्रैक बढ़ाता है। ये कंसेप्ट भी एक हो सकता है कि crack at the surface splitting the ice further down, यानी कि जो पानी को और नीचे, सॉरी बर्फ को और नीचे तक धकेलेगा, was almost certainly the main culprits in each case. यही तो एक मेन कल्प्रिट है, करेक्ट है। अरे इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। ओके, आगे बढ़ता हूं। क्या लिखा गया कि hydrofracturing is a water well development process. ये एक पानी का वाटर वेल डेवलपमेंट प्रोसेस है स्टूडेंट्स, याद रखेगा, जिसके अंदर इन्वॉल्व किया गया इंजेक्टिंग हाई प्रेशर वाटर्स, किसके द्वारा, by the well into the bedrock formations immediately surrounding it.
करेक्ट है, कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? अगर डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। आगे बढ़ता हूं, क्या लिखा कि it was originally developed for the oil and the gas industry to increase oil gas well productions. Okay, यहां पे क्या लिखा गया, ग्लोबल स्केल पे ड्रिलिंग की जाती है, हाइड्रोफ्रैक्चरिंग है, जिसके कारण significant green house gases emission होते हैं, leading to the global warming. Important है जी, अगेन ये चीजें आप लोग नोट डाउन करके रखा करो, अदरवाइज आप लोग प्रिंट आउट लेकर आए ये सेशन का और प्लीज उसको अंडरलाइन कर लीजिए या फिर हाईलाइट कर लीजिए, क्योंकि ये चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं प्रीलिम पर्सपेक्टिव से। इवन इसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स भी हैं जैसा कि आप लास्ट पॉइंट देख पा रहे हैं कि ड्रिलिंग होता है, हाइड्रोफ्रैक्चरिंग होता है, जिसके कारण ग्रीन हाउस गैसेस काफी इमिट हो जाती हैं और ग्लोबल वार्मिंग क्रिएट करती हैं। तो ये भी चीज अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। क्लियर है? आगे चलें। अब स्टूडेंट्स हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है India's first fully automated metro. ये इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर टू के लिए एंड the GS paper three के लिए, इनकी ड्राइवरलेस आप बोल सकते हो जी। अब देखते हैं इसके अंदर क्या है, देखें ध्यान से कि भारत के प्रधानमंत्री जी ने, the prime minister has inaugurated the country's first fully automated metro, यानी कि driverless metro on the Delhi metro Magenta line. कहां पे? दिल्ली मेट्रो मैजेंटा लाइन में। क्लियर है? क्या बोला गया देखिए ध्यान से कि ही ऑल्सो एक्सटेंडेड, यहां पे एक और एक्सटेंशन की बात की गई है, the fully operational national common mobility card. क्या है? National common mobility card to the airport express line of the Delhi metro rail corporation के द्वारा। अरे नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड क्या चीज है, आप लोग इसके लिए थोड़ा सा डाटा एड ऑन कीजिए स्टूडेंट्स कि what do you mean by national common mobility card. देखिए नंबर वन कि prime minister has launched the indigenously developed national, just a second, जो इंडिजीनियसली डेवलप हुआ, developed national common mobility card, प्रधानमंत्री जी के द्वारा लॉन्च किया गया नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, जिसको आप लोग क्या बोलते हो, एनसीएमसी। जी बिल्कुल। क्यों? देखिए कोई ना कोई तो इसके पीछे रीजन रहा होगा ना, कोई एम ऑब्जेक्टिव तो क्या है, to enable people to pay multiple kinds of transport charges. याद रखिएगा कई तरह के ट्रांसपोर्ट चार्जेस हम लोग यहां से पे कर सकते हैं with the help of national common mobility card के जरिए से। क्लियर है? And including metro services and even toll taxes भी आप लोग दे पाएंगे नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड के जरिए से पूरे भारत के अंदर, अक्रॉस द कंट्री। ये बोला गया है for the national common mobility card. अगर अब इसी के लिए सेकंड पॉइंट भी आप लोग नोट डाउन कीजिएगा, अगर बात की जाए कि dubbed as one nation one card, कि वन नेशन वन कार्ड है, the interoperable, the interoperable transport card, ये एक ऐसा कार्ड है जो इंटरऑपरेबल या ट्रांसपोर्ट पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं और जो आपको अलाउ करता है, would allow the holders to pay their bus travel. Clear है स्टूडेंट्स? इनकी बस ट्रेवल भी इसी के अंदर इंक्लूड कर लिया गया, टोल टैक्सेस को भी इंक्लूड किया, हालांकि हमने पहले भी लिखा है इसी को, तो टोल टैक्सेस को भी इंक्लूड कर लिया गया, पार्किंग के चार्जेस को भी इंक्लूड किया गया है इसी के अंतर्गत, याद रखेगा। क्लियर है? इवन रिटेल शॉपिंग, रिटेल शॉपिंग की बात की जा रही है, and even withdraw the money, यानी कि आप वन नेशन वन कार्ड से अपने बैंक अकाउंट से, पर्टिकुलर बैंक अकाउंट से जो लिंक्ड रहेगा वहाँ से आप लोग मनी भी विड्रॉ कर सकते हैं। तो ये बोला गया है एनसीएमसी के under, launch by the prime minister of India. Clear है? तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आपका एनसीएमसी प्रोजेक्ट। क्लियर? आगे बढ़े, आप देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे देखिएगा कि ये डीएमआरसी इसके अंडर भी आ रहा है आपका, जो India first fully automated metro है, जो मेट्रो मैजेंटा लाइन पे शुरू किया गया है कि विद दिस अचीवमेंट, अब ये अचीवमेंट होने से DMRC has enter the elite league. जो दिल्ली मेट्रोज है ना, रेल कॉर्पोरेशंस, वो एक एलाइट लीग के अंदर आ चुके हैं of the seven percent of the world's metro network के अंदर where such a facility is available. यहाँ जहाँ पे मेट्रो की ड्राइवरलेस फैसिलिटी अवेलेबल है, अब वो में उन, उन सभी नेटवर्क्स के अंदर भारत का दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन भी इंक्लूड कर लिया गया है। क्लियर है? अब देखिए इन 2014 की अगर बात की जाए, only five cities had metro rail and currently it is present in the 18 cities. यानी कि 2014 की अगर बात की जाए तो भारत के सिर्फ 5 सिटीज़ के अंदर मेट्रो अवेलेबल थी। अब अगर आज की प्रेजेंटली बात की जाए 2020 के लिए, 21 के लिए भी, तो 18 सिटीज़ के, भारत के 18 सिटीज़ के अंदर मेट्रो अवेलेबल है। And the number of metros users has also increased manifold. Correct है? आगे क्या लिखा है स्टूडेंट्स, देखिए ध्यान से। यहाँ पे लिखा कि जो द ड्राइवरलेस ट्रेन है, याद रखिएगा जो ड्राइवरलेस ट्रेन है will be fully automated. Automated रहते तभी तो बोला गया ना कि ऑटोमेटेड मेट्रो ड्राइवरलेस है, eliminating the possibility of human error, again important है। ये चीज़ें ना प्रीलिम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं, याद रखिएगा, क्योंकि ह्यूमन एरर का जो चांस है वो भी बहुत कम रह जाता है। क्लियर? चलें आगे। ओके, अब कोई भी किसी भी स्टूडेंट को डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा। आगे चलता हूं, यहाँ पे क्या लिखा गया इसी के अंडर कि ये क्या यूज करते हैं। It uses braking system. Braking system use किया जाता है ऑटोमेटेड मेट्रो के अंदर, जहां पे ना 50% of the energy goes back into the grid, बिल्कुल when the brakes are applied, यानी कि अगर ब्रेकिंग सिस्टम अप्लाई कर दिया गया फॉर एनी सर्कमस्टांसेस, ठीक है ना, तो 50% ऑफ द एनर्जी कहाँ चली जाएगी, वापस ग्रिड के अंदर चली जाएगी when the brakes are applied, which will save a consider, considerable amount of energy, यानी कि इससे हम लोग एक प्रॉपर अमाउंट की एनर्जी भी बचा सकते हैं, making it an a energy efficient system. Most important point है ये स्लाइड का, याद रखिएगा।
ये चीज़ें इस तरीके की टेक्नोलॉजी अगर हम पूरे भारत के अंदर यूज़ करते हैं तो आप लोग देख पा रहे हैं कि हम लोग ये अचीव करने से जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं उससे भी बच सकते हैं, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड से हम लोग मतलब मैक्सिमम एमिशन से हम इस तरीके से भी रोक सकते हैं, क्योंकि एनर्जी कंज्यूम हो रही है, सॉरी एनर्जी सेव हो रही है, कंज्यूम नहीं सेव हो रही है। जी बिल्कुल। आगे क्या लिखा गया, in boost to make in India. अगर हम लोग देख रहे हैं कि जो भारत का मेक इन इंडिया कैंपेन है उसको अगर बढ़ावा देना है, बूस्ट देना है, various big companies are involved in the manufacturing of the metro coaches and dozen in the manufacturing of the metro components. यानी कि भारत के अंदर ही अब कई जगह पर मेट्रो कोचेस भी बन रहे हैं, मेट्रो के कंपोनेंट्स भी बनाए जाते हैं। क्यों? To boost the make in India, even to boost the Atmanirbhar Bharat अभियान ना, जो शुरू किया गया है भारत के प्रधानमंत्री जी के द्वारा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। जी बिल्कुल। अब आगे क्या लिखा कि 130 megawatts of the solar power is currently being used in operation of the metro rail, which the government intends to increase to the 600 megawatts. Clear है? अरे पावर एफिशिएंसी को भी बढ़ाया जा रहा है। ओके, अब आगे बढ़े, अगर यहाँ पे एक चीज मेंशन की गई, क्या है, the regional rapid transit system. याद रखिए क्या है, the regional rapid transit system है, and metro line models will reduce the distance between the major cities and the within them. यानी कि एक तो मेट्रो ने दो बड़े देशों, सॉरी दो बड़े सिटीज के बीच में एक तो दूरी को कम कर दिया, प्लस जो रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है उसने भी काफी हेल्पफुल किया है। ओके, ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहेगी प्रीलिम पर्सपेक्टिव से, नोट डाउन करके रखिएगा स्टूडेंट्स यहाँ पे। ओके, फर्दर चलते हैं। क्या बोला कि it will give, just a seconds, यहाँ पे लिखा कि it will give access to all the modes of transportation, यानी कि ये हर एक मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक्सेसिबल रहेगा, बिल्कुल जी। And will do away with the computers having to wait in long queues for the token, जी बिल्कुल है। और it allow the users to pay for the travel, toll charges, retail shopping, permit them to the withdraw money at the same time. यानी कि किसकी बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं एनसीएमसी की, यानी कि नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड की, ठीक है ना। यानी कि ये अलाउ करता है पे करना, जो बड़ी लंबी लाइनें लगती हैं उससे बच जाएंगे, toll charges, retail shopping, permit them to withdraw money at the same time. और ये है आपका national common mobility card. Okay, अब अगर आगे की बात की जाए, it will enable anyone carrying a RuPay card, debit card issue in any part of the country to travel on the route. Okay, कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे? आगे बढ़ सकता हूं मैं।
अब आगे देखिएगा, अब यहाँ पे कुछ और डेवलपमेंट्स की भी बात की गई है। क्या है देखिए, क्या लिखा गया, incentivizing electronic vehicle by giving tax rebates. ये मैं कुछ और डेवलपमेंट वर्क्स की बात कर रहा हूँ। देन आफ्टर भारत की डेवलपमेंट की बात कर रहा हूँ। और क्या लिखा गया, the old infrastructure of the capital is being transformed into the environment friendly infrastructure, यानी कि जो ट्रांसफॉर्म किया जा रहा है ओल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर को एनवायरमेंट फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर में, ठीक है ना, based on the modern technology, कोई डाउट तो नहीं है। ठीक, आगे चले। अब और क्या बोला गया, एक ऐसे प्रोविजंस किए गए हैं, किसके, provisions of the better living conditions to slow dwellers through regularization of the hundreds of the colonies. Clear है ना? अरे मैं कैपिटल की बात कर रहा हूं। और, और क्या बोला गया कि opening up of the new tourist destinations and the generation of the employment. Obvious है, अगर नए टूरिस्ट डेस्टिनेशंस बनाए जाएंगे, डेवलप किए जाएंगे, तो वहां पे अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो भी हम लोग एम्प्लॉयमेंट के अंदर चेंज कर देंगे। बिल्कुल। अब जैसा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, work for the new parliament building under the Central Vista redevelopment project. अब ये सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट क्या है, हम लोग इसके ऊपर आज ही अभी डाटा ऐड ऑन भी करेंगे, बट पहले ये, अ, पॉइंट को फिनिश अप कर लें। And will not only give employment to the thousands of the people from Delhi but also change the face of the city. Correct है? ये किसके अंतर्गत आ गया? अरे ये बात की गई सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट की। अब आप लोग इसी के लिए थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन कीजिए माय डियर स्टूडेंट्स कि what do you mean by Central Vista redevelopment project. Correct है यहाँ पे, आई होप आपको डाउट नहीं होगा। अब ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या है कि Union Ministry of Housing and Urban Affairs की बात की गई है। ये भारत का एक मंत्रालय आ गया, कौन सा है जो आपके सामने है जी, that is the Union Ministry of Housing and the Urban Affairs ने प्रपोज किया, proposed the Central Vista redevelopment project. इन्होंने ही तो प्रपोज किया था central vista redevelopment project in 2019 के अंतर्गत। क्लियर है? और इसी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंडर क्या चीजें आ रही हैं आप देखिएगा, पॉइंट्स नोट डाउन करते जाइए बस। एक तो आ गया आपका constructing a triangular parliament, constructing a triangular parliament building. Clear है? कहां पे? Next to the existing one, उसी के पास, बिल्कुल जी बिल्कुल। और, और क्या लिखा गया इसी सेंट्रल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के under, sorry central vista redevelopment project के अंडर, कि जो कंस्ट्रक्शन है कि constructing common central, common central secretariat बनाया जाएगा। क्लियर है? एंड फोर्थ पॉइंट इसी के अंतर्गत क्या लिखा गया, revamping of the 3 kilometer long Rajpath from, कहां से? अरे फ्रॉम राष्ट्रपति भवन से टू इंडिया गेट। क्लियर है? कहां तक? To the India gate. कोई डाउट तो नहीं है ना? आगे बढ़ सकते हैं स्टूडेंट्स हम लोग, ठीक है, आगे चलते हैं। तो ये था एक आपका बेसिक अदर डेवलपमेंट वर्क्स, और हमने जो भी डाटा ऐड ऑन किया वो किया for the central vista redevelopment project. I hope आपको यहां तक टोटली क्लियर अप हो चुका होगा my dear students. आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है new rules in the GST, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा GS paper 2 and GS paper 3 के लिए। क्लियर है? अब देखिए ध्यान से क्या बोला गया है यहां पे कि the Central Board of Indirect Taxes and the Customs, जो Central Board of Indirect Taxes and the Customs की अगर बात की जाए, यानी कि सीबीआईसी की, उन्होंने मेड it mandatory, एक मैंडेटरी बना दिया कि जरूरी है ये करना for the business with a monthly turnover of more than 50 lakhs. उन लोगों के लिए जिनकी बिजनेस के अंदर मंथली टर्नओवर रहती है 50 लाख या फिर उससे भी ज्यादा, to pay at least 1% of their goods and service tax liability in the cash, यानी कि वो लोग 1% जीएसटी की लायबिलिटी कैश के अंदर डिपॉजिट कर सकते हैं आपसे। क्लियर है? ये आया है नया रूल जीएसटी के अंदर, और किसके लिए आया? बिजनेसमैन के लिए जिसका मंथली टर्नओवर 50 लाख या फिर उससे भी ज्यादा का रहता है। ओके, इवन क्या बोला गया कि it will be effective from the first January 2021, 1 जनवरी 2021 से ये लागू हो चुका है। Then the new rule restrict use of input tax credit. अब रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए नए रूल आने से, किसके ऊपर? अरे जो नए, सॉरी जो पुराने थे input tax credits for discharging the GST liability to 99%। Okay, then after next point क्या बोला गया है, the Central Board of Indirect Taxes and the Customs यानी कि सीबीआईसी में बुक किया अबाउट 12,000 केसेस को of the ITC fraud and arrested 365 persons in such cases so far. अभी तक का इतना अरेस्ट हो चुका है। ये की पॉइंट्स हैं, ये हिस्ट्री है, बैकग्राउंड है इसका कि क्यों नए रूल लेकर आए गए हैं भारत सरकार के द्वारा, क्यों Central Board of Indirect Taxes and Customs ने नए चेंजेस किए हैं यहाँ पे। इवन क्या बोला गया कि ये जो मूव है will curb tax evasions by way of faking invoicings. Okay, अब क्या लिखा गया कि जो इनकम टैक्स आईटीसी है is provided to set off tax paid on the purchase of the raw materials, consumables, goods and services that were used in manufacturing of the goods and services. Correct? अब ये चीजें, इस तरीके की चीजें कहां पे हेल्पफुल रहेंगी? क्या बोला कि this helps in avoiding the double taxation, जो डबल टैक्सेशन को अवॉइड करता है, ये जो बैरियर था उसको ओवरअप किया, ओवरअप किया गया ना, सॉरी ओवरकम किया गया, and cascading effect of the taxes. Okay, अब आगे देखिएगा यहाँ पे क्या बोला गया कि where the managing director or any partner has paid more than 1 lakh as income tax और क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे। आगे चलते हैं, क्या बोला कि the registered person have received a refund amount of more than 1 lakh in preceding financial year on the account of unutilized input tax credit. ये बोला गया है कि जो रजिस्टर्ड पर्सन है वो रिसीव करेगा अपने बैंक अकाउंट के अंदर मोर देन 1 लाख रुपी का रिफंड अगर बनता होगा उसका in the proceeding financial years में on the account of अनयूटिलाइज्ड इनपुट टैक्स क्रेडिट्स में। ओके, आगे बढ़ते हैं। इवन क्या बोला कि this comes to only 0.37% of the total business. Important है जी ये, फिर से याद रखिएगा। Register, registered in the GST system, okay, and of the total GST taxpayers, अगर मैं पूरे टोटल पूरे भारत के अंदर GST taxpayers की बात कर लूं, based on 1.2 crores, only 4 lakh have monthly supply value greater than the 50 lakh, यानी कि इन सभी में से सिर्फ 4 lakhs ही हैं, 4 lakh have monthly supply value greater than the 50 lakh rupees. Okay, आगे बढ़ते हैं। अब क्या बोला गया यहाँ पे कि of these only about 1.5 lakh pay less than 1% of the GST liability in cash and when exclusive in the rules are applied, यानी कि around 1.05 lakh taxpayers get further excluded. Again important है ये चीज आपके लिए। Okay, कोई डाउट रहेगा स्टूडेंट्स तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा, याद रखिए, क्लियर। और मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, दोहरा देता हूं वही चीज़ को कि my dear students, अगर आपको ये सेशन का PDF चाहिए तो कमेंट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप लोग जाएं और PDF डाउनलोड कर सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा आप लोगों के लिए। ओके, अब आगे क्या लिखा, thus the rule would apply only to the 40,000 to the 45,000 taxpayers. ये डाटा दिखाया गया है यहाँ पे। ओके, आगे चल सकता हूं मैं, shall we proceed further students? Okay, अब आगे देखिए क्या लिखा गया यहीं पे कि the department of revenue has held that. अब वो डिपार्टमेंट क्या बोलता है, that these fears are misplaced and only risky और the suspicious, sorry suspicious dealers and the fly by night operators will be affected by the more, यानी कि या तो जो रिस्की कर रहे हैं काम, सस्पिशियस डीलर्स हैं, या फिर जो रात के टाइम पे जो डिलीवरी प्रोसेसेस दे रहे हैं अपना फॉर the, या कि वो अपना जो टैक्स है वो बचा सकें, will be affected. ये जो नए रूल्स हैं सिर्फ उन्हीं को इफेक्ट पड़ रहा है, मैक्सिमम इफेक्ट उनको पड़ेगा और उन्हीं के लिए तो ये टैक्स आया ना, ठीक है। अब आगे क्या लिखा कि भारत सरकार has arrived at this rule after the detailed deliberations, काफी डिस्कशंस हुआ, डिटेल में डिस्कशंस किया गया, कहां पे, in the GST Council Law Committee में, बिल्कुल, to identify and control only the frauders involved in the fake invoices, जो फेक इनवॉइस जारी किया जाता था फेक डीलर्स के द्वारा, एंड इनपुट टैक्स क्रेडिट्स की जो चोरी की जाती थी, यहां पे ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी।
आप डायरेक्टली बोल सकते हो जो टैक्स के लिए जो चोरी की जाती थी by using the fake invoices, उसी के लिए तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नए रूल्स को सेटअप किया इन द जीएसटी, और ये काफ़ी डिटेल डिस्कशन किया गया in the GST council law committee में, ठीक है ना। यहाँ पे मेंशन भी है ताकि आइडेंटिफाई किया जा सके, कंट्रोल किया जा सके सिर्फ फ्रॉडर्स को जो फेक इनवॉइसेस के अंदर शामिल हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कुछ बैकग्राउंड की अगर हम लोग बात कर लें स्टूडेंट्स कि central board of indirect taxes and the customs के अंतर्गत कि ये एक पार्ट है, डिपार्टमेंट है किसका, रेवेन्यू का, under the ministry of the finance में जी। इवन क्या बोला गया कि the central board of excises and the customs यानी कि सीबेक है, उसको रीनेम्ड किया गया as the central board of indirect taxes and the customs in 2018 में इसको फिर से रीनेम किया गया after the roll out of the GST. Okay, बढ़ते हैं आगे। अब इवन और क्या बोला गया कि ये डील करते हैं किसके साथ, deal with the task of the formalization of the policies concerning levy and the collection of the customs, central excises, duties, central GSTs यानी कि central G goods and service taxes and the integrated GST। याद रखिएगा ये किसके साथ डील करते हैं, with the formulation of the policies, वो किसके लिए, collection of custom, central excise duties का, सेंट्रल जीएसटी और इंटीग्रेटेड जीएसटी के अंतर्गत। ओके, आगे बढ़े। अब आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है मिशन सागर, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर टू के लिए। Shall we start students? Okay, अब ध्यान से देखिएगा थोड़ा सा क्या है। इंडियन नेवी शिप, भारत का जो नेवी शिप है आईएनएस किल्टन, वो कहां पहुंच गया, has arrived at Sihanoukville port, Cambodia. याद रखें, मैं अब हाईलाइटर यूज करूंगा, ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से ये चीज इंपॉर्टेंट है। कंबोडिया का कौन सा पोर्ट जहां पे आईएनएस किल्टन पहुंचा, that is your Sihanoukville port. Clear है? और क्या बोला, as a part of ongoing mission Sagar three. याद रखें मिशन सागर थ्री की यहाँ पे बात की गई है। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ पे? और ये पोर्ट को थोड़ा सा याद में रखिएगा, दिमाग में रखिए। ओके, अब आगे चलते हैं। क्या बोला गया, ये जो शिप है, the ship will deliver 15 tons of humanitarian assistance and the disasters relief. याद रखें इसका मेन ऑब्जेक्टिव, एक तो ये पॉइंट पहला इंपॉर्टेंट रहेगा, दूसरा पॉइंट भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है कि यहाँ का जो आईएनएस किल्टन है वो कंबोडिया तक क्यों रीच किया, उसका पीछे रीजन क्या था, humanitarian assistance and disasters relief.
को वहां पे डिलीवर करना है stores for the flood affected people of the Cambodia. जो भारत सरकार अब आगे आया है कंबोडिया के फ्लड अफेक्टेड एरियाज में हेल्प करने के लिए, क्लियर है। और क्या लिखा, which will be handed over to the Cambodia's National Disasters Management Committee NDMC को, जो वहां पे हैंड ओवर किया क्या 15 tons of humanitarian assistance and the disasters relief. ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया स्टूडेंट्स कि जो मिशन सागर है, mission Sagar 3 is a part of India's HARD's assistance. अब ये जो हमने पढ़ा है टू फ्रेंडली फॉरेन कंट्री, अरे इंटरनेशनल रिलेशन यहाँ पे पता लग गया भारत का कितना अच्छा संबंध है कंबोडिया के साथ during the ongoing COVID 19 pandemic में भी। अब क्या बोला, ये जो सागर मिशन है इसको लॉन्च किया गया मई 2020 में मिशन सागर के नाम से, was the first India's initiative to deliver the COVID-19 related assistance to the countries in the Indian Ocean littoral states में। और वो कौन कौन सी होंगी? अरे वो होंगी अब मालदीव्स, मॉरिशस, मेडागास्कर। मेडागास्कर कहाँ? नियर द, या फिर ऐसा बोल सकते हो east of the Africa continent, Comoros, Seychelles. Important रहेगा ये पूरे का पूरा पैरा प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहने वाला है, याद रखिएगा my dear students. मैं इंपॉर्टेंट हाईलाइट बना रहा हूं आप लोगों के लिए। ये चीज अपने आप में काफी ज्यादा रोल प्ले करती है कि भारत ने कोविड नाइनटीन पैंडेमिक में जो कोविड नाइनटीन के रिलेटेड असिस्टेंस है किस किस को मदद की, वो वहां पे लिखा कि इंडियन ओशन लिटोरल स्टेट जिसके अंदर Maldives, Mauritius, Madagascar, Comoros and Seychelles आ गया है। सेशल्स क्लियर है? चलें आगे, ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा आप लोग। आगे बढ़ता हूं, क्या लिखा, अब ये जो मिशन है is being undertaken in accordance with the security and the growth for all in the region, यानी कि सागर के अंतर्गत हुआ। Vision and the reiterates India's position as a dependable partner. Okay, तो यहां पे भारत को एक डिपेंडेबल पार्टनर बोला गया, बिल्कुल, as the Indian Navy as the preferred security partners and the first responders, again important है ये चीज। अब भारत का यहाँ पे एक पोजीशन को भी दिखाया गया है स्टूडेंट्स, ये इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। चलूं आगे, अब आगे देखिएगा क्या लिखा आईएनएस किल्टन के लिए कि it is a Kamorta class anti submarine warfare है। और क्या लिखा, it is a part of, ये किसका हिस्सा है, Indian Navy Eastern Naval Command का, जो विशाखापट्टनम के अंदर जिसका बेस है, करेक्ट है। हम तो, हम बात कर किसकी रहे हैं, अरे विशाखापट्टनम के अंदर इसका बेस रहेगा। ओके, अब क्या है, जो आईएनएस किल्टन है Along with the INS Sahyadri is the latest. ये दोनों लेटेस्ट हैं, याद रखें कौन, एक तो आईएनएस किल्टन और एक आ गया आपका आईएनएस सह्याद्रीस। ये इंडिजीनियसली डिजाइंड है और बिल्ड किया गया मल्टी रोल शिप्स में इन द इंडियन नेवी। और अब क्या आ गया, security and the growth for all in the regions के अंतर्गत ये लॉन्च किया गया 2015 में। इंडिया का स्ट्रैटेजिक विजन था for the Indian Ocean region through the Sagar. और इंडिया क्या देखता है, India seeks to deepen the economic and security cooperations किसके साथ, अरे मैरीटाइम नेबर्स के साथ, असिस्ट करता है in building its maritime security capabilities. Okay, Bharat अब बढ़ा रहा है इस चीज को, मैरीटाइम सिक्योरिटी कैपेबिलिटीज को। ओके, आगे क्या लिखा कि the key relevance of the Sagar emergence sorry emerges when seen in the conjunction with the India's other policies. किसको इंपैक्ट करता है, impacting the maritime domain like Act East policy, Project Sagarmala, Project Mausam, focus on the blue economy. Again most important point for the prelim perspective. Okay, चलें आगे। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है fall in the manufacturing PMI. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 के लिए। Shall we start students? <clears throat> देखिएगा ध्यान से, क्या है कि द परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स भारत के लिए मैन्युफैक्चरिंग क्या शो करता है कि जो सेक्टर एक्सपेंशन है as well as the pace of the new order वो काफी धीमा हो चुका है, एम्प्लॉयमेंट भी डिक्लाइन हो गया as business optimism faded during the month of November. ये डाटा आया पूरे नवंबर के लिए। ओके, अब इवन पीएमआई ये एक ऐसा इंडिकेटर है जो बिजनेस की एक्टिविटी को शो कर रहा है even in the manufacturing and the service sectors में। और क्या बोल दिया कि India purchasing manager index PMI 3 months का काफी लो चल रहा है, 56.3 था नवंबर के अंदर, from an over 12 years high of 58.9 in the October. Okay, तभी तो ये न्यूज आई है आगे कि in the PMI parlance a print above 15 50 mean expansions while a score below that denotes contraction. Even although Bharat का जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है, इनकी PMI, sorry, in the expansion zone, ongoing rise in the COVID cases in the some states, uncertainty among the regional lockdown is denting confidences. यहाँ पे ये भी हर्डल आ गया हमारे लिए तो जी बिल्कुल। अब इंडिया का जो मैन्युफैक्चरर है Are refraining from the hiring. Employment fell in the November as companies observed social distancing guidelines. COVID-19 के कारण भी एम्प्लॉयमेंट जो कम देखा गया, जी बिल्कुल है। <clears throat> जो इंडिकेटर्स है यहाँ पे पढ़ते हैं, ये एक सर्वे बेस्ड मेजर है जो करता है ask the respondents about the changes in their perceptions about the business variables. Even क्या लिखा गया as compared with the previous month, अगर पिछले महीने से हम लोग कंपैरिजन करके देखें तो ओके। अब आगे द पर्पस, इसका पर्पस क्या है पीएमआई का, कि to provide information about the current and the future business condition to the company. जो फ्यूचर है और जो प्रेजेंट है उसको ये दिखा देगा परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स आपका पीएमआई इंडिकेटर। और ये कैलकुलेट किया जाता है separately for manufacturing and the service sectors के लिए, और इसके 0 टू 100 एक नंबर रहती है, यानी कि अगर पीएमआई 50 से ज़्यादा हो गया तो वो रिप्रेजेंट करता है एक्सपेंशन को, यानी कि compare to the previous month. अगर ये 50 के अंडर रहता है तो कॉन्ट्रैक्शन है, और अगर रीडिंग इसका 50 तक आ गया तो नो चेंज, वहीं पर है, ना ही डिक्लाइन किया ना ही राइज किया गया। ये चीज़ है क्योंकि ये फ्यूचर और पास्ट सॉरी प्रेजेंट को शो कर रहा है कंपनी का ग्रोथ का। अब इसी के अंतर्गत देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया, अगर पीएमआई प्रीवियस मंथ के अंदर बढ़ा then the PMI of the current month, तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, इकोनॉमी इज कॉन्ट्रैक्टिंग, अरे सुकड़ रही है, तो वो कंसेप्ट है ना, क्योंकि आपका पीएमआई कर रहा है। अब it is usually realise at the start of every month और good leading indicator of the economic activity consider किया गया है पीएमआई को। और ये PMI is compiled by the IHS Markit for more than 40 economies worldwide. अब IHS Markit is a global leader in the information and analytics and the solution for the major industries and the market that drive the economic worldwide. Okay, even as of official data की अगर बात कर लें जो इंडस्ट्रियल आउटपुट के आधार पर आ चुका है हमारे पास, देखिएगा ध्यान से, क्लियर है, यहां पे बोल दिया गया कि manufacturing GDP growth come much later और पीएमआई हेल्प करता है make informed decisions at an earlier से, ताकि पहले हम लोग एक डिसीजन ले पाएं, ताकि हमारा पीएमआई बढ़ जाए। और different from the index of the industrial production, ये डिफरेंट है आईआईपी से, which also gauge the level of activity, इनकी industrial index sorry index of industrial production अलग है किससे, पीएमआई से। ओके, तो स्टूडेंट्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास आगे भी न्यूज़ पड़ी है, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफ़ी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ इसको मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें और व्यू करें। Thank you.